स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। ITI pass out, tenth pass out और आठवीं पास आउट कैंडिडेट्स के लिए एक ऐसी अप्रेंटिसशिप आई हुई है जिस अप्रेंटिसशिप को करने के बाद आपके गवर्नमेंट जॉब के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। यहाँ पे जब भी ट्रेड्समैन टेक्निकल की वैकेंसी आती है तो अप्रेंटिसशिप किए हुए कैंडिडेट को यहाँ पे 100% मौका दिया जाता है। जी हम बात कर रहे हैं यहाँ पे Mazagon Dock Shipbuilders limited MDL की अप्रेंटिस की, जो कि अभी यहाँ पे जारी की गई है, जिसके ऑनलाइन फॉर्म भरे जाएंगे। एंड सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ ये हो जाती है कि आपका सिलेक्शन यहाँ पे मेरिट बेसिस पर नहीं किया जाता, बल्कि रिटन एग्जामिनेशन के बेसिस पे आपका यहाँ सिलेक्शन किया जाता है। तो जो भी कैंडिडेट एट्थ पास हैं, टेंथ पास हैं, या अगर आप आईटीआई पास हैं अलग अलग ट्रेड से, तो आप यहाँ पे 400 से ज़्यादा सीटों पे अप्रेंटिसशिप है, उसके लिए आप यहाँ फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है selection of trade apprentice batch 2023, online application form आपके यहाँ पे फिलअप होंगे। फॉर्म कैसे भरा जाएगा उसका एक सेपरेट वीडियो हम आपके लिए ज़रूर बना देंगे। अभी करंट में आईटीआई के एग्जामिनेशन भी आए हैं तो उनकी वीडियोज़ के चक्कर में थोड़ा सा आप लोगों को कुछ कुछ जॉब की अपडेट्स नहीं मिल पा रही हैं, बट जो भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है आईटीआई कैंडिडेट्स के लिए वो हम यहाँ पे आपको ज़रूर प्रोवाइड करवा रहे हैं। तो यहाँ पे नोटिफिकेशन हमने डाउनलोड कर लिया, आइए देखेंगे कंप्लीट डिटेल। एंड अगर आप यहाँ पे एलिजिबल होते हैं तो प्लीज़ आप लोग ये फॉर्म ज़रूर फिलअप कीजिएगा। ये मानकर चलिए कि अगर आप यहाँ से अप्रेंटिस कर लेते हैं अप्रेंटिस ट्रेनिंग स्कूल से, तो जब भी शिप बिल्डर्स, इवन यहीं मझगांव शिप बिल्डर्स में नहीं, अगर आपका कोचिन शिपयार्ड में या कई बार आपका garden reach ship builders GRSE में जब परमानेंट जॉब की वैकेंसी आती है उसमें मांगा जाता है कि शिप बिल्डिंग में अगर आपने अप्रेंटिस की है तो आप फॉर्म भरिए, एंड फिर आप यहाँ पे एलिजिबल हो जाते हैं उस फॉर्म को भरने के लिए। आइए देखते हैं कंप्लीट नोटिफिकेशन। वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। साथ में ऐसी सभी अपडेट व पीडीएफ के लिए आप हमारा टेलीग्राम चैनल है tech study ITI, उसे आप लोग जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। और यूट्यूब पे अगर आपने अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया तो इतनी ज़रूरी अपडेट्स, पढ़ाई की वीडियो सब कुछ आपको मिलती हैं, प्लीज़ सब्सक्राइब करके हमारे साथ ज़रूर जुड़िएगा। तो ये है कंप्लीट नोटिफिकेशन। इस नोटिफिकेशन का लिंक ऑफिशियल वेबसाइट का, साथ में इस नोटिफिकेशन को हम आपको टेलीग्राम पे शेयर कर देंगे, वहाँ से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। आपको जो नोटिफिकेशन है तीन लैंग्वेजेस में जनरली देखने को मिलेगा, मराठी में, हिंदी में और इंग्लिश में। तो हम लोग यहाँ पे इंग्लिश एंड हिंदी पे ही फोकस करते हैं, ठीक है। ऑनलाइन एप्लीकेशन यहाँ पे इनवाइट किए जा रहे हैं इंडियन नेशनल, मतलब सबसे important all India candidate eligible है यहाँ पे अप्लाई करने के लिए। अब बात करें सबसे पहले यहाँ जो वैकेंसी है वो दी गई है यहाँ पे ए बी सी, तीन ग्रुप की वैकेंसी है, जिसमें से अगर हम बात करें यहाँ पे group A B C, English वाले पोर्शन पे हम लोग चलते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखेंगे जो सबसे पहले आप देखेंगे यहाँ पे जो ग्रुप ए है, जिसे हम ग्रुप का यहाँ पे कह रहे हैं, ग्रुप ए है, उसमें है ड्राफ्टमैन मैकेनिकल, यानी दसवीं पास कैंडिडेट इसमें भर सकते हैं। ध्यान दीजिए ये दो साल की अप्रेंटिस होगी। आप यहाँ से जब करके निकलेंगे तो आपके पास ड्राफ्टमैन मैकेनिकल की आईटीआई की योग्यता भी होगी साथ में, ठीक है, क्योंकि आपके पास एनएसी सर्टिफिकेट होगा।
इलेक्ट्रीशियन की वैकेंसी है टोटल इकतीस, फिटर की है छाछठ, पाइप फिटर या प्लम्बर जिसे कहते हैं उसकी है छब्बीस और स्ट्रक्चरल फिटर की है पैंतालीस। इसमें अगर आप दसवीं पास हैं, सिंपली दसवीं पास हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। पहले तीन महीने आपको तीन हज़ार रुपये मिलेंगे, उसके बाद आपको यहाँ पे छः हज़ार रुपये मिलेंगे पहले अगले नौ माह, एंड द्वितीय वर्ष में आपको छाछठ सौ रुपये पर मंथ मिलेगा। पंद्रह से उन्नीस साल तक के कैंडिडेट फॉर्म भर सकते हैं। अगर आप एस सी एस टी हैं तो पाँच साल ऐड कर लीजिए इसमें, अगर आप ओ बी सी हैं तो आप उन्नीस तीन बाईस साल तक के कैंडिडेट फॉर्म यहाँ पे भर सकते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पे ग्रुप बी। ग्रुप बी की अगर बात करें तो आईटीआई पास कैंडिडेट्स के लिए वैकेंसी होती है, जिसमें फिटर स्ट्रक्चरल की वैकेंसी है, जिसमें अगर आपने फिटर से आईटीआई किया है तो पचास सीट पे वैकेंसी, काफ़ी अच्छी वैकेंसी, आठ हज़ार पचास रुपये स्टाइपेंड होगा। सोलह से इक्कीस साल तक के कैंडिडेट फॉर्म भर सकते हैं, एक साल की आपकी ट्रेनिंग होगी। इलेक्ट्रीशियन में पच्चीस सीट है, कम नहीं मानी जाएगी। आई सी टी एस एम, जिसका आप बार बार पूछते हैं सर इसका तो कुछ आता ही नहीं, देखिए आई सी टी एस एम को ऐसी अप्रेंटिसशिप जो आपको सरकारी नौकरी भी दिलाएगी, आई सी टी एस एम की बीस पोस्ट है। इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक, इसके भी कैंडिडेट अधिकतर हमसे क्वेश्चन करते हैं सर आती नहीं कुछ, रेलवे नहीं देती तो क्या हुआ, यहाँ पे आई है देखिए तीस पोस्ट। आरएसी की दस पोस्ट, प्लम्बर वाले जरूर फॉर्म भरना, बीस वैकेंसी है, बहुत अच्छी वैकेंसी है अप्रेंटिस करने के लिए। वेल्डर वालों के लिए पच्चीस पोस्ट, काफ़ी अच्छा मौका है आप सभी के लिए। कोपा, कोपा की पंद्रह सीट है, अच्छा चांस है। कारपेंटर वालों के लिए तो यहाँ पे गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, तीस सीट आप सबके लिए भी काफ़ी है, क्योंकि ये सब ट्रेड भी उतने पॉपुलर नहीं होते हैं और इन सब ट्रेड में आपको जनरली इस एज ग्रुप में ना जनरली कैंडिडेट्स मिलते भी नहीं हैं। तो आप सब अगर एलिजिबल हैं तो ये फॉर्म फिलअप कर सकते हैं आप। यहाँ पे एक साल वाले ट्रेड्स को यहाँ सतहत्तर सौ रुपये मिलेंगे, दो साल वाले ट्रेड को आठ हज़ार पचास रुपये यहाँ पे स्टाइपेंड मिलेगा। अब बात करते हैं जो कैंडिडेट आठवीं पास हैं वो क्या करें। अगर आप आठवीं पास हैं यहाँ पे तो आप रिगर पे अप्लाई कर सकते हैं, तेईस सीट है, दो साल की अप्रेंटिसशिप होगी, पहले तीन माह पच्चीस सौ, फिर पाँच हज़ार और फिर पचपन सौ रुपये आपको मिलेंगे। चौदह से अट्ठारह साल एज मांगी गई है, ठीक है, जनरल कैटेगरी में, जनरल ई डब्ल्यू एस में। ओ बी सी में अट्ठारह तीन इक्कीस, एस सी एस टी में अट्ठारह पाँच तेईस साल। वेल्डर गैस एंड इलेक्ट्रिक की तीस पोस्ट है यहाँ पे, एक साल तीन महीने की ट्रेनिंग यानी पंद्रह महीने की ट्रेनिंग होगी आपकी। पहले तीन महीने यहाँ भी आपको, उसके बाद नौ एंड फिर द्वितीय वर्ष मतलब अगला तीन महीना पचपन सौ रुपये मिलेगा आपको। एज क्राइटेरिया हमने आपको बता दिया। अब अगर यहाँ पे बात करें, ठीक है, तो जो इसमें कुछ चीज़ लिखना, आई सी टी एस एम मतलब है information and communication technology system, R E C मतलब है refrigeration and air conditioning, COPA का मतलब है कंप्यूटर ऑपरेटर प्रोग्रामिंग असिस्टेंट। ये आई टी आई के ट्रेड हैं, तो यही ट्रेड इसमें फॉर्म भर सकते हैं। आई सी टी एस एम अगर सिर्फ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी वाले चाहें तो वो फॉर्म नहीं भर सकते, क्योंकि इसमें क्लियरली यहाँ पे लिख दिया गया कि जो ट्रेड है यही यहाँ पे फॉर्म जो है फिल कर सकते हैं, ठीक है। एज में छूट की बात करें तो एस सी एस टी को पाँच साल, ओ बी सी को तीन साल, फिजिकली हैंडीकैप जो है दिव्यांग कैटेगरी उनको यहाँ पे दस साल की एज में छूट मिल जाएगी। अब यहाँ योग्यता देखिए दी गई है, ड्राफ्टमैन मैकेनिकल में क्या योग्यता होनी चाहिए, इलेक्ट्रीशियन में क्या होनी चाहिए। ग्रुप ए में अगर आप देखें ड्राफ्टमैन मैकेनिकल के लिए तो आपके पास योग्यता जो होनी चाहिए वो ये होनी चाहिए कि आप सभी में, ठीक है, दसवीं आप पास हो, यहाँ पे फिफ्टी परसेंट मिनिमम आपका मार्क्स होना चाहिए। O B C, E W S and दिव्यांग के लिए यहाँ पे फिफ्टी परसेंट मार्क्स जो है मिनिमम रखा गया है, ठीक है। इसके साथ साथ यहाँ पे in case of passing criteria अगर बेस्ट ऑफ फाइव है तो पांच सब्जेक्ट में क्या क्या रहेगा, जनरल साइंस, मैथमेटिक्स जो है वो पार्ट होना चाहिए क्वालिफाइंग बोर्ड का, तभी आप इस फॉर्म को भर पाएंगे, अदरवाइज एप्लीकेशन रिजेक्ट हो जाएगा आपका। मतलब साइंस और मैथ आपका इसमें रहना चाहिए, ठीक है। इस चीज़ को यहाँ पे क्लियर कर दिया गया है। S C S T category case में यहाँ पे ये कहा गया है, देखिए लिखा हुआ है ना, पास क्लास, सिर्फ आप पास होने चाहिए, पचास परसेंट वाला क्राइटेरिया आपके लिए यहाँ पे नहीं रहेगा। पाइप फिटर के केस में अगर बात करें तो आप यहाँ पे भी दसवीं आपको पास होना है, ठीक है। इसमें वो science and general science and math वाला वो क्राइटेरिया यहाँ पे नहीं लिखा गया है, ठीक। Then ITI के केस में अगर बात करें तो जैसे यहाँ पे है स्ट्रक्चरल देखिए फिटर, ठीक है, इलेक्ट्रीशियन, आईसीटीएसएम, तो इसमें देखिए ट्रेड जो लिखे हैं वही ट्रेड भर पाएंगे form, fitter, electrician, ICTSM, electronic mechanic, plumber, welder and COPA, carpenter, RAC, ठीक। इतने ही ट्रेड के कैंडिडेट इस फॉर्म को यहाँ पे फिल कर सकते हैं, इस चीज़ को भी आपको यहाँ ध्यान रखना है। एंड इसमें भी एक क्राइटेरिया आपका लिख दिया गया क्लियर क्लियर, पचास परसेंट मार्क्स आपके होने चाहिए कम से कम, and S C S T category सिर्फ अगर पास हैं तब भी भर सकते हैं। Applicant should have pass ITI in above trade only. However, in case of fitter structural trade, applicants belonging to ITI fitter trade can apply. यानी जो स्ट्रक्चरल फिटर है उसमें फिटर ट्रेड वाले, आईटीआई फिटर ट्रेड वाले अप्लाई कर सकते हैं, ये एक चीज़ यहाँ पे लिख दी गई है। ऐसे कैंडिडेट जो अभी एग्जामिनेशन में सिर्फ अपीयर हुए, रिजल्ट नहीं आया है, वो यहाँ पे फॉर्म नहीं भर सकते, इस चीज़ को भी यहाँ पे क्लियर कर दिया गया है। यहाँ पे रिगर और वेल्डर गैस एंड इलेक्ट्रिक में आपको एट्थ पास होना चाहिए साइंस एंड मैथ के साथ। अब एक क्वेश्चन आपका आ सकता है कि आईटीआई यहाँ पे जो मांगा गया है, क्या आईटीआई यहाँ पे देखिए एनसीवीटी एससीवीटी कुछ नहीं लिखा, मतलब आप आईटीआई किसी भी एनसीवीटी से हो या एससीवीटी से हो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, ठीक। एंड सबसे इंपॉर्टेंट बात, प्राइवेट एंड गवर्नमेंट आप कहीं से भी आईटीआई किए हों आप ये फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। इस चीज़ को यहाँ पे क्लियर कर दिया गया है। एक चीज़ और यहाँ मेंशन की गई, ऐसे कैंडिडेट जो आईटीआई पास कर चुके हैं ग्रुप ए और ग्रुप सी में अप्लाई नहीं कर सकते। अगर किसी भी दौरान, मतलब सिलेक्शन के दौरान या उससे बाद में अगर पता चलता कि आपने आईटीआई एग्जाम दिया है, आप आईटीआई कर चुके हैं, क्योंकि वहाँ जब अप्रेंटिसशिप में आपका रजिस्ट्रेशन होगा तो आपका ये डिटेल निकल आता है वहाँ पे, तो आपका कैंडिडेचर रिजेक्ट कर दिया जाएगा। मतलब अगर आपने आईटीआई कर लिया है तो आप लोग ग्रुप ए और ग्रुप सी जो दसवीं पास और आठवीं पास है उसके लिए अप्लाई मत कीजिएगा, आपका फॉर्म यहाँ पे रिजेक्ट हो सकता है, ठीक है। अगर कोई एप्लीकेंट चाहे को ग्रुप ए दसवीं पास वाला और ग्रुप सी आठवीं पास दोनों में अप्लाई करना चाहे तो अप्लाई कर सकता है, बट दोनों के लिए सेपरेट एप्लीकेशन फॉर्म आपको सबमिट करना होगा। एंड यहाँ पे हम आप कैसे वो फॉर्म आप भरेंगे, कैसे आप सेकंड फॉर्म भर सकते हैं, उस पर जब फॉर्म भरने का वीडियो आप सबके लिए हम ले आएंगे तो उस पर हम बना देंगे, तो आपको पता चल जाएगा कैसे आप अपने मोबाइल फ़ोन से आसानी से जो है फॉर्म फिलअप कर सकते हैं बिना किसी प्रॉब्लम के। ठीक, तो ये यहाँ पे कंप्लीट डिटेल थी वैकेंसी की और इसका फॉर्म भरना स्टार्ट हो चुका है। फॉर्म भरने का वीडियो आपको जल्द से जल्द मिल जाएगा, जिससे आप आसानी से फॉर्म फिलअप कर पाएंगे। अब यहाँ बात कर लेते हैं आवेदन शुल्क की। सौ रुपये आपकी फ़ीस लगने वाली है। S C S T P W D candidate की यहाँ पे कोई फ़ीस नहीं लगेगी, इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है। यहाँ सिलेक्शन प्रोसेस की अगर बात करें, ठीक है, जो सिलेक्शन प्रोसेस होगा उसकी अगर यहाँ बात करें तो उसमें आपका ग्रुप ए जो है दसवीं पास ट्रेड है, draughtsman, mechanical, electrician, fitter, pipe fitter. इसमें आपका जो है इंग्लिश जीके के 25 क्वेश्चन, फिजिक्स के 25, केमिस्ट्री के 25 और गणित के 25, 100 क्वेश्चन का पेपर होगा आपका। सेम अगर ग्रुप बी की बात करें आईटीआई पास के लिए तो इंग्लिश व जीके के 25, ट्रेड थ्योरी के 25, वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस के 25, ड्राइंग के 25, टोटल आपके 100 क्वेश्चन यहाँ पूछे जाएंगे। एंड आठवीं पास में इंग्लिश, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ सब मिला के आपसे 100 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसकी तैयारी का वीडियो भी आपको चैनल पे मिल ही जाता है, तो आप आसानी से अपनी तैयारी भी यहाँ से कर पाएंगे चैनल के थ्रू। फॉर्म भरने के बाद आप लोग तैयारी भी इसकी अच्छी कीजिएगा, ठीक है। तो ये सिलेक्शन प्रोसेस आपको हिंदी में, सेम आपको इंग्लिश में, सेम आपको मराठी में, तीनों लैंग्वेज में यहाँ पे आपको देखने को मिल जा रहा है। बात करें एग्जामिनेशन सेंटर की, ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है। एग्जामिनेशन सेंटर जो होगा यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, कोपा के केस में पचहत्तर क्वेश्चन आपके ट्रेड थ्योरी के और पच्चीस इंग्लिश और जीके के होंगे। एग्जामिनेशन सेंटर सिर्फ यही आठ रहेंगे, मुंबई, थाने, पुणे, औरंगाबाद, नागपुर, लातूर, कोल्हापुर और नासिक, ठीक है। इसके अलावा नहीं रहेगा, तो इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है कि आपके आसपास सेंटर नहीं रहने वाले अगर आप कहीं और से बिलोंग कर रहे हैं तो। एंड सेकंड स्टेज आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और ट्रेड अलॉटमेंट होगा, उसके बाद आपकी यहाँ पे ट्रेनिंग स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। तो ऑल इंडिया कैंडिडेट एलिजिबल हैं। लास्ट डेट अगर फॉर्म भरने की बात करें तो छब्बीस जुलाई है। पेमेंट करने की डेट भी वही पाँच से छब्बीस जुलाई तक है। अगस्त में आपकी लिस्ट आ जाएगी, अगस्त दो हज़ार तेईस में आपका एग्जाम भी हो जाएगा और आपका ऑनलाइन एग्जाम सब अगस्त महीने में कंप्लीट करा दिया जाएगा, ठीक है। Thank you very much, ख्याल रखिएगा अपना। मिलते हैं अगली अपडेट साथ अगले वीडियो में। एंड फॉर्म भरने का वीडियो आप सभी को मिलेगा, इसका आप लोग एक बार कमेंट कीजिएगा क्या आप एलिजिबल हैं एंड आप अप्लाई करने जा रहे हैं इसमें या नहीं। Thank you.